दोस्तों हमारे YouTube channel shivam tutorial में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको Women's Institute of Technology जो Darbhanga का एक इंजीनियरिंग कॉलेज है, इसका College Review देने जा रहा हूं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले सही समय पर मिलता रहे। दोस्तों आपको बता दें कि ये ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी का बिल्डिंग है और इसी बिल्डिंग के अंदर जो कैंपस है और उसी में ये कॉलेज अभी चल रहा है। दोस्तों आप देख सकते हो कैंपस इस तरह से बनाया गया है। ये आपके कुछ बिल्डिंग्स भी पीछे में हैं। दोस्तों ये कैंपस आपको ज़रूर पसंद आएगा। दोस्तों हम लाइब्रेरी की बात करते हैं तो ये इस कॉलेज का लाइब्रेरी है। यहाँ आपको ज़रूरत के अनुसार सारे बुक्स अवेलेबल रहेंगे। दोस्तों आप देख सकते हो एक कंप्यूटर लैब्स है, यहाँ पे कंप्यूटर की सुविधा दी गई है। यहाँ दोस्तों बता दें कि जो CSE branch और IT branch के स्टूडेंट हैं वो ज़्यादातर यहीं पढ़ते हैं, तो उनको कंप्यूटर की ट्रेनिंग दी जाती है। दोस्तों आपको बता दें कि ये जो इंजीनियरिंग कॉलेज है इसकी स्थापना 2005 ईस्वी में हुआ था और जो इसकी एफिलिएशन है वो ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी Darbhanga से मिला है। दोस्तों हम अप्रूवल की बात करते हैं तो अप्रूवल इसको All India Council of Technical Education और बिहार गवर्नमेंट के थ्रू मिला हुआ है और जो इसका कैंपस है वो अप्रॉक्स 25 एकर्स में है। दोस्तों इसकी जो टोटल स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं वहाँ 600 स्टूडेंट की कैपेसिटी है। दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं वेबसाइट की, तो वेबसाइट इस कॉलेज का www.witlnmu.ac.in है। दोस्तों वेबसाइट पे आपको एडमिशन से रिलेटेड नोटिस या कॉलेज में कोई प्रोग्राम हो या एग्ज़ाम हो, ये सारी अपडेट्स मिलते रहते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ डिपार्टमेंट की, तो यहाँ डिपार्टमेंट में computer science engineering, IT, information technology, उसके बाद मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। दोस्तों ये PG का कोर्स है। उसके बाद में बायो इन्फॉर्मेटिक्स, उसके बाद electronics engineering, electrical engineering, mechanical engineering की पढ़ाई होती है। दोस्तों जिसमें से मुख्य रूप से यहाँ total 4 computer science, information technology, उसके बाद में मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन और बायो इन्फॉर्मेटिक्स BI, इसकी ही पढ़ाई होती है और एडिशनल में ये 3 ब्रांच और चलते हैं। दोस्तों उसके बाद हम फैसिलिटी की बात करते हैं तो फैसिलिटी में यहाँ कॉलेज में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स से रिलेटेड 7 लैब बनाए गए हैं। उसके बाद 2 कंप्यूटर लैब बनाए गए हैं, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद बेसिक इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड एक लैब बनाए गए हैं। उसके बाद लाइब्रेरी की सुविधा दी गई है, प्ले ग्राउंड बनाया गया है, कॉलेज में स्कॉलरशिप की सुविधा दी गई है। दोस्तों उसके बाद छात्रों को ट्रेनिंग दी जाती है, उसके लिए ट्रेनिंग और प्लेसमेंट सेल का गठन किया गया है, अच्छे क्लासरूम की व्यवस्था है, उसके बाद वर्कशॉप की भी सुविधा दी गई है। दोस्तों हम आगे आपको बता दें कि Bihar engineering, medical, polytechnic, BCC board, Aryabhatta knowledge university और यूनिवर्सिटी में एडमिशन अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको सबसे पहले सही समय पे अपडेट मिलते रहेंगे। दोस्तों हम एडमिशन प्रोसेस की बात करते हैं तो एडमिशन के लिए आपको जो एग्ज़ाम देना होता है वो कंबाइंड एडमिशन टेस्ट कैट का एग्ज़ाम देना होता है। ये आपको फर्स्ट ईयर बीटेक एडमिशन के लिए आपको बता दें कि जो एग्ज़ाम का टाइम है वो 2 घंटे 15 मिनट का एग्ज़ाम होता है, जिसमें टोटल 150 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं और जो सब्जेक्ट होते हैं वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ से पूछे जाते हैं। दोस्तों उसके बाद हम लेटरल एंट्री वाले की बात करते हैं तो लेटरल एंट्री वाले को भी 2 घंटे 15 मिनट का टाइम दिया जाता है, उनसे भी 150 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों उसमें इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स और टेक्निकल इंग्लिश, ये 3 सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में। दोस्तों उसके बाद हम MCA की बात करते हैं तो MCA के लिए यहाँ मैथमेटिक्स, एनालिटिकल एनालिसिस से 50-50 प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग से 25 प्रश्न, कंप्यूटर अवेयरनेस से 25 प्रश्न और जो जनरल इंग्लिश है इससे 25 प्रश्न पूछे जाते हैं। ये आपका एंट्रेंस एग्जाम की बात है। दोस्तों हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी में आपको बता दें कि अगर आप CSE IT branch या बायो इन्फॉर्मेटिक्स से करना चाहते हैं तो आपको बीटेक करने के लिए आपको बता दें कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ से 12th पास होना चाहिए और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से जो पास हैं वो बायो इन्फॉर्मेटिक्स में एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको बता दें कि जो एटलीस्ट 45% मार्क्स रखा गया है, यानी कि आपको कम से कम इतना मार्क्स आना चाहिए। और अगर आप SC ST category के हैं तो आपको 40% मार्क्स में भी एडमिशन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद हम लेटरल एंट्री की बात करते हैं तो लेटरल एंट्री में आपको बता दें कि डिप्लोमा पास होना चाहिए कम से कम 45% मार्क्स से, या फिर BSc degree होना चाहिए 45% मार्क्स के साथ। अगर इतने आपके मार्क्स हैं तो आपको लेटरल एंट्री में सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा। दोस्तों उसके बाद हम आगे बात करते हैं MCA के लिए। तो MCA के लिए आपको ग्रेजुएट होना होगा कम से कम 50% मार्क्स के साथ। उसके बाद 12th आपको मैथमेटिक्स के साथ पास होना चाहिए। और जो स्टूडेंट हैं वो अगर दूसरे ब्रांच से यानी दूसरे सब्जेक्ट से भी ऑनर्स किए हैं, यानी कि BCA नहीं किए हैं, वो भी एडमिशन ले सकते हैं MCA में। यानी ऐसी कोई क्राइटेरिया नहीं है कि जो BCA किया है वही MCA कर सकता है। दोस्तों आगे हम बात करते हैं फ़ी स्ट्रक्चर की। तो फ़ी के लिए आपको बता दें कि जो बीटेक का फ़ी रखा गया है एनुअली, आपको बता दें जो एनुअल फ़ी है वो 30,000 रुपये लगते हैं। इसमें आपको डेवलपमेंट चार्ज टाइप का फ़ी है दोस्तों। उसके बाद ट्यूशन फ़ी आपको 42,000 रुपये एक साल के लगते हैं। मिसलेनियस चार्ज 8,000 रुपये एक साल के लगते हैं। उसके बाद एग्जामिनेशन फ़ी है वो 1,000 रुपये आपको लगते हैं एक साल के। तो दोस्तों यहाँ टोटल बीटेक के लिए आपको 81,000 रुपये लगते हैं। और जो MCA करते हैं उनको एक सेमेस्टर यानी 6 महीने का फ़ी आपको 20,000 रुपये देना होता है दोस्तों। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे कौजन मनी देना होता है, यानी कि ये रिफंडेबल होता है। ये वन टाइम आपको 2,500 रुपये पेड करने होते हैं। जैसे ही आपका कोर्स कंप्लीट होता है तो आपको ये रिफंड हो जाता है। ये MCA वाले को भी देना होता है और जो बीटेक करना चाहते हैं उनको भी देना होता है। दोस्तों हम हॉस्टल फ़ी की बात करते हैं तो हॉस्टल फ़ी यहाँ आपको 12,000 रुपये पर एनम यानी कि वार्षिक यानी एक साल का 12,000 रुपये हॉस्टल फ़ी आपको देना होता है। दोस्तों फी स्ट्रक्चर है, इस पर समय समय पर थोड़ी बदलाव भी होते रहते हैं, तो इसके लिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। Thanks for watching. किसी भी प्रकार की कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें। Thank you.